ये हैं श्री हरिराम जी व्यास। ये श्री वृंदावन धाम के बहुत महान रसिकाचार्य थे। उन दिनों वृंदावन धाम में तीन महान रसिकाचार्य हुए, श्री हरिदास जी, श्री हित हरिवंश जी और श्री हरिराम व्यास जी। इन लोगों को एक साथ बोला जाता था रसिक त्रिवेणी। तो इसी रसिक त्रिवेणी में ये एक महान पुरुष थे श्री हरिराम जी व्यास। और ये श्री धाम वृंदावन में जब आए तो कभी भी वृंदावन धाम के बाहर फिर वापस लौट के नहीं गए, एक दिन के लिए भी बाहर नहीं गए। इनका शरीर का जन्म लगभग 500 वर्ष पहले बुंदेलखंड में ओरछा में हुआ था और ये विशाखा सखी के अवतार थे। जैसे ललिता सखी के अवतार थे श्री हरिदास जी महाराज, बंशी के अवतार अवतार थे श्री हित हरिवंश जी महाराज, ऐसे ही विशाखा सखी के अवतार थे श्री हरिराम व्यास जी महाराज। तो भगवान की ऐसी विचित्र माया उनकी काम करती है, वो जो स्वजन मोहिनी माया होती है, अपने भक्तों को मोहित करने वाली माया, वो अविद्या माया नहीं होती है, वो विद्या माया होती है। कि भक्त इतना सिद्ध होने पर भी, भगवत पार्षद होने पर भी भगवान की स्वजन मोहिनी माया के कारण ये याद नहीं रख पाता है कि वो पिछले जन्म का कौन है। तो ये अपने को एक विद्वान पंडित समझते थे और बहुत ही अद्भुत विद्वान थे। ये बावन राजाओं के राजगुरु थे और सरस्वती माता सिद्ध थी इनको। ऐसे विद्वान थे कि बड़े-बड़े विद्वान इनका नाम सुनकर के सिर झुका लेते थे। इनके मन में आया कि संपूर्ण भारत के विद्वानों को एक बार परास्त करके दिग्विजय मैं करूं। तो विद्वानों ने कहा कि महाराज, संपूर्ण भारत में आप कहाँ कहाँ जाएंगे, इससे अच्छा यही है कि आप काशी में जाइए और काशी के पंडित सबसे बड़े माने जाते हैं, उन्हीं लोगों को परास्त कर दीजिए तो संपूर्ण भारत के विद्वान परास्त हो जाएंगे। तो इनके पीछे तमाम बैलगाड़ियां चलती थी जिनमें ग्रंथ लदे रहते थे, जिससे प्रमाण देना हो तो सब ग्रंथों को दिखा करके प्रमाण दे सकें, और बहुत से पंडित सेवक के रूप में चलते थे। तो ये काशी में जब पहुँचे तो इनकी विद्वत्ता की चर्चा काशी में भी थी और वहाँ पर पंडित लोग बड़े घबराए कि अब क्या किया जाए, काशी की तो नाक कट जाएगी, ये हरिराम व्यास तो सबको ही परेशान कर, परास्त कर देंगे। तो सब पंडित लोग जा कर के भगवान विश्वनाथ के शरण में पहुँचे और प्रार्थना किया कि महाराज काशी की नाक आपको बचानी है, हम लोग तो क्या है उनके सम्मुख, हम तो सब हार जाएंगे। और यहाँ शिव जी को एक तो पंडितों की प्रार्थना थी, दूसरी बात ये थी कि भगवान शिव भगवान श्री कृष्ण के भक्त हैं और उनको पता था कि ये विशाखा सखी के अवतार हैं हरिराम व्यास जी, तो इनको ठीक मार्ग पर लगाना है। इसलिए स्वयं शंकर भगवान एक साधु का वेश धारण किए और आ करके प्रश्न किए। दिग्विजय जिस दिन होने था उसके एक दिन पहले ही आकर के मिले और बोले कि महाराज हमने सुना है कि आप बहुत बड़े दिग्विजयी पंडित हैं, हरिराम व्यास आपका नाम है। बोले हाँ हाँ आपने ठीक सुना है। तो बोले कि महाराज कल तो दिग्विजय आप करेंगे, सबसे शास्त्रार्थ करेंगे काशी के विद्वान पंडितों से, तो मैंने सोचा कि मुझे तो कल भीड़ भाड़ में कोई समय देगा नहीं, तो मैं आज ही आ गया, एक थोड़ी सी बात मैं भी जानना चाहता हूँ, मुझे समझा दीजिए। भगवान शंकर पूछ रहे हैं इस तरह से। तो हरिराम व्यास जी ने बड़े विद्वत्ता के अहंकार से कहा कि हाँ पूछिए पूछिए बाबा, क्या पूछना है। बोले महाराज हमने सुना है कि बहुत विद्या आपको प्राप्त हुई है, तो विद्या की प्राप्ति का फल क्या होता है ये मैं जानना चाहता हूँ। हरिराम व्यास जी ने कहा अरे विद्या की प्राप्ति का फल है विवेक प्राप्त होना। अच्छा अच्छा, तो भगवान शंकर जी जो साधु वेश में थे उन्होंने कहा कि अच्छा विवेक किसको कहा जाता है? बोले हरिराम व्यास जी बोले कि सत असत का अच्छी तरह से संपूर्ण ज्ञान हो जाए और असत का त्याग कर दिया जाए और सत को स्वीकार कर लिया जाए, यही विवेक है। तो भगवान शंकर ने पूछा सत सत क्या होता है और असत क्या होता है? <clears throat> तो उन्होंने उत्तर दिया कि सत ईश्वर हैं और जगत असत्य है। तो भगवान शंकर ने पूछा अच्छा ये बताओ, तो आपने सत को ग्रहण कर लिया और असत का त्याग कर लिया क्या? क्या पंडितों को हरा करके अपने अहंकार की जो आप वृद्धि करेंगे, उसी अहंकार की वृद्धि के लिए ही आपका जन्म हुआ है और क्या वही विवेक है?
तो वो तो अपने को पराजित मान लिए कि वास्तव में मैं तो कभी इस बात को सोचा भी नहीं था। उन्होंने चरण छुआ और फिर इसके बाद रात में जब सोए तो भगवान शंकर जी ने स्वप्न में दर्शन दिया और शंकर जी ने कहा कि मैं ही वो साधु के रूप में आया था तुमको ज्ञान कराने के लिए। तुम विशाखा सखी के अवतार हो, तुमको संसार में अहंकार में इस तरह से मतवाला होकर घूमने के लिए मैं नहीं जन्म मिला है। तुम भगवान की सखी हो और प्रभु भगवान श्री कृष्ण की सखी वाली साधना करके जीवों का कल्याण करो और अपना भी कल्याण करो, इसलिए तुम्हारा जन्म हुआ है। बस सुबह विश्वनाथ भगवान को प्रणाम करके वो वापस ओरछा आ गए और सोचने लगे कि अब मैं किसको गुरु बनाऊं। तो प्रभु ने ऐसी कृपा की कि वहाँ हित हरिवंश जी के एक शिष्य नवल दास जी थे, वो पहुँच गए और उन्होंने इस तरह से हित हरिवंश जी की महिमा का गायन किया और भगवान की रसी कथाओं का, रस भरी कथाओं का गायन किया और उनका दर्शन भी करके हरिराम व्यास जी को ये पता चल गया कि ये तो बहुत प्रेम रंग में रंगे हुए हैं और निश्चित ही जो सखियों का कृष्ण प्रेम है वो इनको प्राप्त है। तो उन्होंने पूछा कि महाराज, आपकी किस संत की कृपा से ऐसी स्थिति प्राप्त हुई आपको? तो उन्होंने अपने गुरुदेव हित हरिवंश का नाम लिया और बताया कि आप उनकी चरणों में जाइए, तभी आप अपने लक्ष्य को प्राप्त करेंगे। तो नवलदास जी की प्रेरणा से वे चल पड़े और महाराज अपार धन संपत्ति थी, बावन राजाओं के गुरु थे, बहुत धन था, परिवार था, सब कुछ छोड़ करके खाली हाथ श्री हरिराम व्यास जी वृंदावन धाम आए। और जिस समय आए हित हरिवंश जी महाराज भगवान के लिए रसोई बना रहे थे, उनके चरणों में साष्टांग दंडवत किया और कहा कि महाराज, हम आपसे कुछ शास्त्र चर्चा करने के लिए आए हैं। तो ये सुन करके हित हरिवंश जी महाराज ने भगवान की रसोई का जो पात्र जिसमें प्रसाद बना रहे थे, तैयार कर रहे थे भोग, उसको चूल्हे से उतार के ज़मीन पर रख दिया। और तब हरिराम व्यास जी बोले कि महाराज, आप तो महान ज्ञानी पुरुष हैं, आप तो शास्त्र चर्चा भोजन बनाते समय भी कर सकते थे, आपने इसको उतार के नीचे क्यों कर दिया? तो हित हरिवंश जी ने कहा कि ये मन बहुत जगह पर जब एक साथ रहता है तो अपने लक्ष्य पर नहीं रहता।
और जैसे पिंगला वेश्या ने बतलाया था कि दो चूड़ी रहती है तो खनखनाती रहती है, एक ही चूड़ी रहनी चाहिए हाथ में। इसी तरह से एक ही लक्ष्य पर साधक संत को रहना चाहिए। और अभी मैं भगवान के ध्यान में था, भगवान की सेवा में था, शास्त्र चर्चा करनी है तो मुझे तो थोड़ी देर के लिए सेवा रोकनी पड़ेगी। चलो मैं इसी को भगवान की सेवा मान रहा मान रहा हूँ और तुम्हारे साथ शास्त्र चर्चा कर लेता हूँ। तो ऐसी गंभीर वार्ता उन्होंने की भगवान की सेवा के संबंध में कि हरिराम व्यास जी को समाधान हो गया कि यही महान पुरुष हैं जिनके द्वारा मेरा कल्याण होना है। तो हित हरिवंश जी से दीक्षा मिली और शिक्षा भी मिली और उन्होंने हरि उन्होंने हरिदास जी के पास भेजा। हरिदास जी से भी सेवा भावना प्राप्त हुई और गुरुदेव से तो मिली ही। फिर ये वृंदावन धाम के रंग में रंग गए और इन्होंने बिल्कुल ही तय कर लिया कि अब मुझे वृंदावन धाम से बाहर नहीं जाना है। गुरुदेव ने एक ठाकुर जी का स्वरूप दिया कि इनकी पूजा करो और पूजा में मन लगा दो, भगवान की सेवा में मन लगा दो। और महाराज भगवान की सेवा में इस तरह से इनका मन लगा कि ठाकुर जी की सेवा के अलावा और कुछ अच्छा नहीं लगता था। ये एक बार भगवान के पगड़ी बांध रहे थे, जाड़े का टाइम था, वो पगड़ी बांधते थे तो पगड़ी बार बार खुल खुल जाती थी, चिकनी कपड़ा चिकना था वो, बार बार फिसल जाती थी। तो इन्होंने कहा हरिराम व्यास जी ने ठाकुर जी से कि महाराज अच्छी तरह से बंधवा लीजिए आप, और मेरा बांधना आपको पसंद नहीं तो स्वयं अपने हाथ से बांध लीजिए, मैं बहुत देर से बांध बांध के परेशान हो गया तो रुकती ही नहीं, गिरती जाती है, मुझे लग रहा है कि आप बंधवाना नहीं चाहते हैं, चलो थोड़ी देर बाद देखेंगे। ऐसे कह के पगड़ी नीचे रख दिया और फिर कुंज में जा करके वो ध्यान करने लग गए, भगवान के ध्यान में सेवा करने लगे। और कुछ देर के बाद फिर वो किसी ने जा कर के किसी ने इनसे कहा हरिराम व्यास जी से कि आज ठाकुर जी के पगड़ी बहुत बढ़िया तुमने बांधा है। अब हरिराम व्यास जी सोचने लगे कि मैंने तो पगड़ी बांधा ही नहीं, बांधी नहीं, फिसल जाती थी। भागे वो देखने के लिए, दर्शन करने के लिए, तो देखा कि पगड़ी बहुत अच्छी बंधी हुई है और दूसरा कोई था नहीं जो बांध देता। तो वो समझ गए कि लाल जी ने अर्थात ठाकुर जी ने अपने हाथ से पगड़ी बांधी है। तो उन्होंने कहा कि महाराज आपको जब इतनी अच्छी पगड़ी बांधनी आती है तो मेरे द्वारा आपको वो बांधी हुई पगड़ी कैसे पसंद आती है? मुझे क्या पता था कि अपने हाथ से आप इस तरह से सुंदर पगड़ी बांध लेते हैं। ऐसे भगवान ने इनके साथ लीला करना शुरू कर दिया।
इनके कुल कुटुंब के लोग इनको लिवाने के लिए भी आए, लेकिन ये वृंदावन धाम छोड़ के नहीं गए। जब ये बहुत लोगों ने पीछा किया कि नहीं आपको चलना पड़ेगा, चलना पड़ेगा, तब इन्होंने एक लीला की। ये एक बार ये राधा वल्लभ लाल जी जो हित हरिवंश जी के द्वारा सेवित हैं, इनके ब्यावला, वो रोजाना ब्यावला का उत्सव मनाते हैं लोग, भगवान का विवाह करते रहते हैं, तो उसमें कढ़ी जरूर बनती है। अब ये देखिए भोग प्रसाद की बात आ रही है। अब भोग की बात थोड़ी सी मैंने कल भी किया था, आज भी आपको बता रहा हूँ कि भोग भगवान का वैष्णव को बड़े आदर के साथ लेना चाहिए। ये नहीं देखना चाहिए कि किसने छुआ है किसने नहीं छुआ है। ये जो अपने ठाकुर जी का भोग है तो, लेकिन जो सात्विक भोग नहीं और अन्य किसी देवता को लगा है, चाहे उसमें तमोगुण की चीज़ें ही क्यों न हों, उसको हाथ जोड़ करके सिर झुका के प्रणाम जरूर कर लेना चाहिए, तिरस्कार नहीं करना चाहिए। अखाद्य है और तमोगुणी चीज़ है तो सिर झुका के प्रणाम करना चाहिए, खाना नहीं चाहिए। लेकिन यदि वो सात्विक है और वैष्णव उपासना से अतिरिक्त उपासना में, जैसे शंकर जी का मान लो भोग है, तो शंकर जी के भोग को ले करके और अपने ठाकुर जी के प्रसाद में मिलाकर खाना चाहिए। किंतु काली का, भैरव का, मांस मदिरा का भोग है तो उसको खाना तो नहीं चाहिए, लेकिन हाथ जोड़ करके सिर झुका के प्रणाम कर लेना चाहिए कि ये आप सामर्थ्यवान हैं, आपके लिए ठीक है, हम तो बहुत असमर्थ जीव हैं, हम इसको नहीं ग्रहण कर पाएंगे। राधे राधे करके प्रणाम करके क्षमा मांग लेनी चाहिए। तो प्रसाद की महिमा की ये बात हुई। तो ये जो महाराज ने, हरिराम व्यास जी ने राधा वल्लभ जी के प्रसाद को ग्रहण किया था, अब उस कथा को विस्तार से मैं कल सुनाऊंगा। श्री राधे राधे।